नमस्कार, स्वागत है आपका News World India में। आपके साथ मैं हूं पारुल त्यागी और आप देख रहे हैं हमारा खास बुलेटिन अभी अभी। खबरों का रुख कर लेते हैं। कोरोना काल की दूसरी लहर धीमी पड़ने के बाद कई जगहों पर भीड़ अब लगनी शुरू हो गई है। बीते दिनों कई जगहों की तस्वीरें सामने आई थी जिनमें लोग सोशल डिस्टेंसिंग, मास्क पहनने वाले कोविड प्रोटोकॉल्स का पालन नहीं करते हुए दिख रहे थे। इन तस्वीरों के सामने आने के बाद प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने नाराजगी जताई है। उन्होंने गुरुवार को आयोजित की गई मंत्रिपरिषद की बैठक में इसका जिक्र भी किया है। पीएम मोदी ने कहा कि लापरवाही के लिए कोई जगह नहीं होनी चाहिए। एक भी गलती का दूरगामी प्रभाव होगा और ये गलती महामारी के खिलाफ लड़ाई को कमजोर कर सकती है। मंत्रिमंडल में फेरबदल और विस्तार के अगले दिन नई टीम से बात करते हुए पीएम मोदी ने मंत्रिपरिषद की बैठक में कहा कि कोरोना महामारी के खिलाफ भारत की लड़ाई पूरे जोश के साथ निरंतर टीकाकरण अभियान और हाई टेस्टिंग के साथ चल रही है। एलजेपी के नेता चिराग पासवान ने गुरुवार को आरोप लगाया कि बिहार के सीएम नीतीश कुमार ने केंद्रीय मंत्रिपरिषद में सिर्फ एक सीट के लिए समझौता कर अपनी पार्टी जेडीयू में भारी असंतोष पैदा कर दिया है। राज्यव्यापी आशीर्वाद यात्रा के क्रम में बेगूसराय पहुंचे चिराग ने पत्रकारों से बातचीत के दौरान ये भी दावा किया कि नीतीश उनके बागी चाचा पशुपति कुमार पारस के लिए एक सीट छोड़ने के लिए सहमत हो गए, जिससे उनका एकमात्र उद्देश्य मुझे नीचा दिखाना था। जमुई के सांसद चिराग ने तंज कसते हुए कहा कि क्या मुझ जैसे व्यक्ति के लिए इससे बड़ी कोई उपलब्धि हो सकती है जो उनके सामने एक बच्चा है और जिसकी उम्र नीतीश कुमार के राजनीतिक करियर से भी कम है। उन्होंने आरोप लगाया कि मुख्यमंत्री के बेहद करीबी कहे जाने वाले जिन नेताओं ने उनकी पार्टी को तोड़ने का काम किया, नीतीश ने उन्हें भी नहीं बख्शा। रेल मंत्रालय की कमान संभालते ही मंत्री अश्विनी वैष्णव ने बड़े बदलाव का ऐलान कर दिया है। रेल मंत्री की घोषणा के मुताबिक मंत्रालय से जुड़े विभाग के कर्मचारी और अधिकारी अब दो शिफ्टों में काम किया करेंगे। रेल संचार और इलेक्ट्रॉनिक्स और सूचना प्रौद्योगिकी मंत्री कार्यालय से एक नोट भी जारी किया गया है, जिसमें कहा गया कि रेलवे रेल मंत्री के निर्देश के अनुसार तत्काल प्रभाव से मंत्रालय के सभी स्टाफ दो शिफ्ट में काम किया करेंगे। पहली शिफ्ट सुबह सात बजे से शाम चार बजे तक चलेगी, जबकि दूसरी शिफ्ट दोपहर तीन बजे से देर रात बारह बजे तक चलेगी। रेलवे बोर्ड के अधिकारी ने स्पष्ट किया है कि इस आदेश के अनुसार सिर्फ मंत्री सेल के लोग ही ऑफिस आएंगे, निजी और रेलवे स्टाफ पहले की तरह ही काम करेगा। रेल मंत्री अश्विनी वैष्णव ने बृहस्पतिवार को कार्यभार संभालने के बाद कहा कि रेलवे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के विजन का अहम हिस्सा है। रेलवे के जरिए लोगों के जीवन को बदलना है ताकि आम आदमी, किसान, गरीबों को इसका लाभ मिल सके। नए रेल मंत्री ने गुरुवार सुबह नौ बजे रेल भवन पहुंचकर कामकाज संभाला। उसके कुछ ही देर बाद रेल राज्य मंत्री दर्शना विक्रम जरदोश ने भी अपना पदभार ग्रहण किया।
राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के प्रमुख मोहन भागवत के गाजियाबाद में दिए गए बयान से लग तो रहा था कि संघ मुस्लिमों में पैठ बढ़ाने की कोशिश में है। प्रभु श्री राम की तपोभूमि उत्तर प्रदेश के चित्रकूट में अब उसका निहितार्थ भी समझ में आ रहा है। अखिल भारतीय प्रांत प्रचारकों की मुख्य बैठक शुरू होने से पहले कोर ग्रुप की सदस्यों की संक्षिप्त बैठक में हुए विमर्श से भी ऐसा प्रतीत हो रहा है कि संघ मुस्लिमों को राष्ट्रवादी विचारधारा से जोड़ने की पहल करेगा। गुरुवार को कोर ग्रुप की बैठक में योगी सरकार के कामकाज और उसके जन प्रभाव को लेकर भी चर्चा हुई। प्रांत प्रचारकों की बैठक में आने से पहले राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सर संघ चालक मोहन भागवत ने गाजियाबाद में कहा था कि पूजन विधि के आधार पर हिंदू और मुसलमानों को अलग नहीं किया जा सकता। सभी भारतीयों का डीएनए एक ही है। उन्होंने भाषा, प्रांत और अन्य विश्वमताओं को छोड़कर एक होकर भारत को विश्वगुरु बनाने की हिमायत भी की। प्रचारकों की बैठक शुरू होने से पहले ही समझ में आने लगा है कि संघ ने राष्ट्रवादी सोच के साथ मुस्लिमों को भी जोड़ने का मन बना लिया है। जम्मू कश्मीर के सुंदरबनी में पाकिस्तान से भारत में घुसपैठ की कोशिश कर रहे दो आतंकियों को सुरक्षा बलों ने मार गिराया है। इस दौरान दो जवान भी शहीद हो गए। आतंकियों ने पिछले करीब 24 घंटे में दूसरी बार घुसपैठ की कोशिश की है। राजौरी जिले के सुंदरबनी सेक्टर के डडाल इलाके में आतंकियों के मूवमेंट की खबर के बाद से ही सुरक्षा बलों ने 29 जून से ही सघन सर्च ऑपरेशन चला रखा था, जिसके बाद 8 जुलाई को सूचना की पुष्टि के बाद सुरक्षा बलों की तरफ से फिर तलाशी की गई और डडाल के जंगलों में देखा और चुनौती भी दी। आतंकियों की तरफ से फायरिंग और ग्रेनेड फेंकने के बाद सुरक्षा बलों की जवाबी कार्रवाई में दो पाकिस्तानी आतंकी मार गिराए गए। उनके पास से दो ए के फोर्टी सेवन और काफी मात्रा में गोला बारूद भी बरामद किया गया। इस दौरान नायब सूबेदार श्रीजीत एम और सिपाही एम जसवंत रेड्डी शहीद हो गए। अभी और तलाशी अभियान चलाया जा रहा है। समस्तीपुर में बूढ़ी गंडक नदी का जलस्तर खतरे के निशान से ऊपर चला गया है। इससे समस्तीपुर में बाढ़ का खतरा मंडराने लगा है। सलूइस गेट से रिसाव होकर बाढ़ का पानी शहर के कई हिस्सों में घुस गया है। नगर निगम की टीम सलूइस गेट को ठीक करने में जुटी हुई है। बूढ़ी गंडक के जलस्तर में हुई बढ़ोतरी का असर ऐसा हुआ कि नदी किनारे बसे 500 से ज्यादा घरों में बाढ़ का पानी घुस गया। बाढ़ पीड़ित अपने सामानों के साथ बांध की ओर पलायन कर रहे हैं। बाढ़ के पानी से लोगों का जनजीवन अस्त व्यस्त हो गया है। सलूइस गेट से पानी का रिसाव होकर मोहल्ले में घुसने से कुछ मोहल्ले वासी पानी से घिर गए हैं। यहाँ लोग ट्यूब नाव बनाकर घरों से आवाजाही कर रहे हैं। बता दें कि लगातार हो रहे बारिश के पानी और नेपाल से पानी छोड़े जाने के बाद शहर स्थित बूढ़ी गंडक नदी का जलस्तर खतरे के निशान को पार कर गया है। इसी कारण समस्तीपुर में बाढ़ जैसे हालात नजर आने लगे हैं। तो बारिश ने लोगों का जीना भी मुहाल कर रखा है। प्रशासन के सारे दावे खोखले साबित हो रहे हैं।
केरल में कोरोना वायरस संक्रमण के बीच जीका वायरस की पुष्टि हुई है। केरल के स्वास्थ्य मंत्री वीना जॉर्ज ने गुरुवार को जानकारी देते हुए बताया कि राज्य में एक गर्भवती महिला में मच्छर से फैलने वाली बीमारी जीका वायरस का पहला मामला सामने आया है। स्वास्थ्य मंत्री ने कहा कि तिरुवनंतपुरम से जीका वायरस के तेरह अन्य संदिग्ध मामले भी मिले। उनका कहना है कि टेस्ट के उनके नमूने पुणे में नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी भेजे गए थे, जहां से रिपोर्ट आने के बाद ही आगे की पुष्टि की जाएगी। मंत्री का कहना है कि तिरुवनंतपुरम से भेजे गए उन्नीस नमूनों में से डॉक्टरों सहित तेरह स्वास्थ्य कर्मियों में के जीका से संक्रमित होने की आशंका है। देश भर में कोरोना संक्रमण को नियंत्रण में रखने के लिए देशव्यापी कोविड वैक्सीनेशन का कार्यक्रम चलाया जा रहा है, जिसके तहत अभी तक देश भर में 36 करोड़ कोरोना वैक्सीन की खुराक लोगों को लगाई जा चुकी है। फिलहाल बीएमसी की ओर से जानकारी दी गई है कि वैक्सीन की कमी की वजह से आज सरकार और बीएमसी की ओर से संचालित मुंबई में केंद्रों पर वैक्सीनेशन कार्यक्रम बंद रहेगा। आधे से ज्यादा देश में पेट्रोल की कीमत सौ रुपए से ज्यादा का आंकड़ा पार कर चुकी है। दो दिन लगातार बढ़ोतरी के बाद शुक्रवार को पेट्रोल डीजल की कीमत स्थिर रही। दिल्ली में आज पेट्रोल की कीमत सौ दशमलव पाँच छह रुपये प्रति लीटर और मुंबई में एक सौ छह दशमलव पाँच नौ रुपये प्रति लीटर है। वहीं दिल्ली में डीजल की कीमत नवासी दशमलव छह दो रुपये और मुंबई में सतासी दशमलव एक आठ रुपये है। पेट्रोलियम कंपनियों ने गुरुवार को पेट्रोल की कीमत में पैंतीस पैसे प्रति लीटर जबकि डीजल में नौ पैसे की बढ़ोतरी की थी। एक मई को नब्बे दशमलव चार शून्य रुपये प्रति लीटर की कीमत रेखा से शुरू होकर अब राष्ट्रीय राजधानी में पेट्रोल की कीमत सौ दशमलव पाँच छह रुपये प्रति लीटर पहुंच गई है। यानी कि पिछले सत्तर दिनों में दस दशमलव एक छह रुपये प्रति लीटर की पेट्रोल के दाम में बढ़ोतरी की गई है। इसी तरह राजधानी में डीजल की कीमतें में भी पिछले दो महीनों में आठ दशमलव आठ नौ रुपये प्रति लीटर बढ़ाकर राष्ट्रीय नवासी दशमलव दो रुपये प्रति लीटर कर दी गई है। कोरोना वायरस के नए मामलों में कमी के बीच अधिकतर राज्यों से सख्त लॉकडाउन हट चुका है। जीवन पटरी पर लौट रहा है। ऐसे में छात्रों की पढ़ाई में हो रहे नुकसान को देखते हुए कई राज्य और केंद्र शासित प्रदेश सरकारें स्कूल को फिर से खोलने पर विचार कर रही है। दिल्ली समेत अधिकतर राज्य अभी भी स्कूल बंद ही रखना चाहते हैं क्योंकि तीसरी लहर का खतरा बना हुआ है। हालांकि उत्तराखंड, आंध्र प्रदेश, बिहार समेत कुछ राज्य ऐसे हैं जो अगले सप्ताह से स्कूल खोल रहे हैं। बता दें आपको किन किन राज्यों में स्कूल खुलने वाले हैं और कहां-कहां तैयारी की जा रही है। बता दें उत्तराखंड सरकार ने 12 जुलाई से कक्षा एक से बारहवीं तक के सारे स्कूल खोलने का फैसला किया है। हालांकि छात्रों के आने पर रोक होगी। फिलहाल केवल अध्यापक और स्टाफ ही स्कूल आ पाएंगे। शिक्षा मंत्री अरविंद पांडे ने कहा कि छात्रों के लिए अभी ऑनलाइन पढ़ाई ही जारी रहेगी। बिहार में दसवीं कक्षा के ऊपर के स्कूल कॉलेज सोमवार से खुल जाएंगे। अभी पचास फीसदी छात्रों को ही बुलाया जाएगा। शारीरिक दूरी के लिए गोले बनाए जाएंगे। टीचर्स पेरेंट्स मीटिंग भी ऑनलाइन ही होगी, ऐसी कोशिश की जाएगी। दुनिया डेल्टा वेरिएंट को लेकर चिंतित है। इसी बीच ब्रिटेन के वैज्ञानिकों ने दावा किया है कि फाइजर का टीका कोरोना के डेल्टा वेरिएंट के लक्षण वाले संक्रमण से बचाने के लिए अठासी फीसदी तक असरदार है। इससे पहले डेल्टा वेरिएंट के खिलाफ स्कॉटलैंड के वैज्ञानिकों ने फाइजर के टीके को 80 फीसदी जबकि कनाडा के वैज्ञानिकों ने सतासी फीसदी कारगर बताया है। इजरायल के स्वास्थ्य मंत्रालय ने हाल ही में बताया था कि फाइजर कंपनी का टीका कोरोना के सभी वेरिएंट के खिलाफ चौसठ फीसदी असरदार है। इससे पहले मई में इजरायल ने टीके को पंचानवे फीसदी असरदार बताया था। टीके के असर को लेकर अलग-अलग परिणामों को लेकर भी दुनिया भर में बहस शुरू हो गई है। इस बुलेटिन में फिलहाल के लिए इतना ही। आप देखते रहिए News World India.